यही सूरे सास्तांसो तेजो राशी जगत पते अनुकंपाय मांभक्या ग्रहानार ग्रहम देवा करो स्री सूरे देओ नमोसुते ब्रणाम करने में हाथ जोड़ करते सूरे सूरे भगवान को और वहीं परक्मा करने में चक्कल लगा ले ओम यानिकान ये पापाने जन्मांतर शिराथ शुरू हो गए है नदी तालावों के किनारे हजारों लोग अपने पित्नों के तरपन के लिए पहुंचते हैं मह हुणा करते हैं सनातन धर्म केनुसा राश्विन महा के कृष्ण पक्ष को शिराद पक्ष के रूप में मनाया जाता है और शुक्ल पक्ष को मात्र पक्ष अथवा शक्ती पक्ष के रूप में मनाया जाता है अर्थात अपने पित्रों को तरप्त कर ही देवी देविताओं की भी कृपा सुलब हो पाती है जो पित्रों की उपेक्षा कर देवी देविताओं की पूजा करते हैं उन्हें उस पूजा से कोई लाप नहीं मिल पाता क्योंकि पूर्व रिन जब तक विद्यमान है तब तक और क्रिपा कैसे मिल सकती है मनुष्य पर तीन प्रकार के रिन प्रमुख माने गए हैं पित्र रिन, देव रिन और रिशी रिन इनमें पित्र रिन सर्वो परी है पित्र रिण में पिता की अतरिक्त माता तथा वो सभी बुजुर्ग सम्मिलित हैं जिन्होंने हमें अपना जीवन धारन करने तथा उसका विकास करने में सही योग दिया। इसलिए पित्र रिण की किस्ट चुकाए बिना शक्ती के क्रिपा कैसे मिल सकती है। श्राद का वर्णन सनातन धर्म के अनेक धर्मिक गरंथों में किया गया है। श्राद पक्ष को महाले और पित्र पक्ष के नाम से भी जाना जाता है। ये पक्ष पित्रों का पर्व है जिसे पारवन भी कहा जाता है। शिराद का अर्थ अपने देवताओं पित्रों परिवार वंच के प्रती श्रधा प्रकट करना होता है पोनिमा का शिराद पहला और अमवस्या का शिराद अंतिम होता है हिंदू मा की तिथी के नुसार जब व्यक्ति मृत्यू पाता है उसी तिथी के दिन उसका शिराद मनाया जाता है आश्विन कृष्णि पक्ष के 15 दिन शिराद के दिन रहते हैं जिस व्यक्ति की तिथी याद ना रहे तब उसके लिए अमवस्या के दिन ही उसका शिराद करन प्रित्वी पर आते हैं मानिता की पित्रपक्ष में हम जो भी पित्रों के नाम से तरपड करते हैं उसे हमारे पित्र सुक्ष मिरूप में आकर अवश्य ग्रहन करते हैं अब सवाल ये उठता है कि श्राद की वस्तुएं पित्रों को कैसे मिलती है तो पहले ये समझें कि श्र अध्या दियते यत तत शिराधम शिराधकार्थ है शिरधा से जो कुछ दिया जाए। सभी प्राणियों और जगत को तृप्त करता है पित्रों की तृप्ती को साक्षात विश्नु पूजा ही माना गया है सनातन धर्म की मानिताओं के अनुसार कर्मों की भिनता के चलते मरने के बाद गतियां भी भिन भिन होती है ऐसा माना जाता है कोई देवता, कोई पित्र, कोई प्रेत, कोई हाथी, कोई चीटी, कोई वरिक्ष और कोई त्रन बन जाता है तब मन में ये शंका होती है कि छोटे सिपिंडर से अलग-अलग योनियों में पित्रों को तृप्ती कैसे मिलती है सकंदपुराण में बहुत सुन्दर समाधान मिलता है और यम स्मिती केनुसार यमराजी का कहना है कि श्राद कर्म से मनुष्य की आयू बढ़ती है पित्रगण मनुष्य को पुत्र प्रदान कर वंच का विस्तार करते हैं परिवार में धन्धाने कामबार लगा देते हैं श्राद कर्म मनुष्य के शरीर में बल पौरुष्य की विर्धी करता है और यश और पुष्टी प्रदान करता है पित्रगण स्वास्थ, बल, श्रे, धन्धाने आधी, सभी सुख, स्वर्ग और मोक्ष प्रदान करते हैं श्रधा पूर्वक श्राद करके परिवार में कोई कलेश नहीं होता ये समस्त जक्कू त्रप्त कर देता है अगर इतना भी ना हूँ, तो अपनी दोनों भुजाओं को उठा कर कह देना चाहिए कि मेरे पास श्राद के लिए न धन है नहीं कोई वस्तू अतहे मैं अपने पित्रों को प्रणाम करता हूँ, मेरी असमर्थता को देखते हुए, मेरी भक्ती से ही त्रिप्त हूँ, प्रसन हूँ ये भगवान श्री नारायन मेरे पित्रों को मुक्ती प्रदान करें पित्रपक्ष पित्रों के लिए पर्व का समय है अतहे प्रतीक गहिस्त को अपनी शक्ती और सामर्थिक एनुसार पित्रों के निमित श्राद और तरपन अवश्य करने चाहिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना हैं। झाल